हर हर महादेव। प्राय आजकल एक नियम सा बन गया है कि नियम को तोड़कर अपनी दिनचर्या प्रारंभ करना। देखा जाता है कि मलमूत्र त्यागने के पश्चात आजकल जो बुद्धिजीवी मानव हैं वो आचमन या कुल्ला नहीं करते हैं, तो शास्त्रों में इसका निषेध बताया गया है। यदि आप मलमूत्र त्यागने के पश्चात या भोजन करने के पश्चात यदि आचमन नहीं करते हैं, जल से कुल्ला इत्यादि नहीं करते हैं, तो उसका शास्त्रों में बहुत ही बड़ा दोष बताया गया है। इसलिए ध्यान देवें, मलमूत्र त्यागने के बाद में अवश्य कुल्ला करें। मैंने कई बार देखा है, कई स्थानों पर देखा है ऐसा, लघु शंका करने के बाद में या दीर्घ शंका करने के बाद में लोग हाथ तो धो लेते हैं, अपने आप को पवित्र तो कर लेते हैं हाथ धोकर, तो कुल्ला इत्यादि नहीं करते हैं, यानी आचमन इत्यादि नहीं करते हैं। वैसे देखा जाए तो स्नान करना चाहिए, यदि फिर भी असंभव हो, असमर्थ हो, तो आप स्नान ना करके हाथ पैर धोवें, मुंह धो लेवें, आँख कान धो लेवें, या फिर बाद में आचमन करना चाहिए। यही शास्त्र का नियम है। ऐसा करने से ही शुद्धि मानी गई है। और अशुद्ध अवस्था में यदि आप कोई भी कार्य करते हैं जिससे आपको पुण्य की प्राप्ति होती है, आप धार्मिक कार्य जो करते हैं, अनुष्ठान इत्यादि, साधना करते हैं, साधक लोग भजन भजन करते हैं, कीर्तन करते हैं, और आजकल तो देखा जाता है कि भजन सत्संग जहाँ पर चल रहे हैं वहाँ पर व्यवस्था होती है शौचालय इत्यादि की। पर भी मैंने देखा है हाथ तो धो लेते हैं किंतु कुल्ला नहीं करते हैं, भूल जाते हैं। हो सकता है कुल्ला करने में उनको मतलब प्राचीनता लगती हो, महसूस होती हो, ऐसा आभास होता हो, इसलिए कभी भी ऐसा ना करें। मल फिर भगवान का स्मरण करना चाहिए। ओम पुंडरीकाक्ष पुनातु, इस प्रकार भी कर सकते हैं, या भगवान नारायण का भी स्मरण कर सकते हैं। ऐसा भी गया है कि यदि कोई आचमन नहीं करता है तो उसके सारे किए हुए कर्म, जो सत्कर्म हैं, शुभ कर्म हैं, उनका फल जो उन्हें मिलना होता है वो फल उन्हें नहीं मिल पाता है या पूर्ण रूप से नहीं मिल पाता है, क्योंकि अशुद्ध अवस्था में आपने ऐसे कर्म किए हैं। जानबूझ के भी ऐसा होता है, और ऐसा तो हो नहीं सकता है कि आपको याद ना रहे कुल्ला करना इत्यादि, तो आपको कुल्ला अवश्य करना है। दो तीन सेकंड लगती है, इसमें आप आलस्य ना दिखाएं। और इस प्रकार की जानकारी के लिए आप मुझसे संपर्क भी कर सकते हैं कमेंट के माध्यम से, और जो भी प्रश्न हो आप पूछ सकते हैं। हर हर महादेव।